हलो फ्रेंड्स स्री गनेश्बोग में आप सभी का स्वागत है आज हम बनाएंगे मेथी की सबजी ये सबजी हम मेथी बनाएंगे इसे हम मेथी की लूंजी भी बोलते हैं तो चलिए शुरू करते हैं मेथी की सबजी बनाना यहां पे मैंने आदा कटोई दाना में थीली है इसे हम अच्छे से धोलेंगे अब हम इसे कुकर में उबालेंगे मैंने इसे धोलिया है अब हम इसे कुकर में उबालेंगे हम दो सीटी लगने तक इसे उबालेंगे तो दो सीटी लग चुकी थी और मैंने इसे अच्छे से उबाल लिया है ये देखिए दाना मेती अच्छे से पक गई है अब मैं इसे दो तीन बार अच्छे से धो लेंगे तो मैंने इसे अच्छे से दो लिया इसका पानी अच्छे से निकाल दिया है अब हम तेल गरम करेंग तो मैंने यहाँ पे एक बड़ा चम्मच तेल लिया है तेल को अच्छे से गरम कर लेंगे तेल गरम हो गया है अब हमने इसमें एक चुताई चम्मच सौंफ डली है एक चुताई चम्मच जीरा एक चुताई चम्मच राइडा ली है हमने इसमें चुटकी बर हींग तीन तेज पत्ते दो सुकी लाल मिर्च तो तड़का अच्छे से चटक गया है अब हम इसमें पहले धुलीवी मेथी दाना फ्राई करेंगे तो हमने धुलीवी सारी मेथी दाना डाल दी है करीबन तीन से चार मिनट तक हम इसे तेल में अच्छे से से शेक लेंगे तो हमने मेथी को अच्छे से से शेक लिया है अब हमने इसमें एक चोथाई चम्मच हल्दी पाउडर डाला है एक चोथाई चम्मच लाल मेर्ची पाउडर एक चम्मच धन्या पाउडर नमक स्वाद अनुसार अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और धीमी आँच में पकाएंगे हमें चार से पांच मिनट तक इसे ऐसे ही लॉफ लेंपे पकाना है हिलाते वे रहना है नहीं तो हमारी सबजी जल जाएगी तो मसाले हमारे अच्छे से सीख चुके हैं आप देख सकते हो तेल भी छोड़ दिया है सबजी ने अब हम इसमें कसूरी में थी डालेंगे मैंने खजूर लिया है खजूर को काटके रखा था किश्मिश लिया है थोड़ी थोड़े से काजू डाले है मैंने आप इक गुड लिया है गुड आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले सकते हो आप गुड़की जिगे चीनी भी ले सकते हो अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हम सबजी को ढगती लगा के रख देंगे हमें गेस की फ्लेम को लो रखना है तो अब हम चेक करेंगे गुड़का पानी बन गया है थोड़ा तो अब हम इसे दी में आँच पे पकाएंगे ये देखिए बहुत ही अच्छी बनी है हमारी सबजी ये देखिए बहुत ही टेस्टी बनी है तो आप भी इसे जरूर ट्राई कीजिए और मुझे कॉमेंट्स बॉक्स में लिखके जरूर बताईए आपकी रेसिपी कैसी बनी है तो फ्रेंड्स वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए शेर कीजिए अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए बैल आइकन दवाएए मेरी नेक्स्ट लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक मिल जाएगी थैंक यू थैंक यू फोर वाचिंग माई वीडियो